मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला है जियो का Rs.1799, Rs.3599, Rs.3999 वाले प्लान्स के बारे में कि क्या कुछ बेनिफिट्स मिलने वाला है अगर आप इन प्लान्स को रिचार्ज करवाते हैं तो। ओके, जो पहला प्लान है Rs.1799 का, इसमें आपको डेली का तीन जी बी डेटा हर रोज़ मिलने वाला है 84 डेज़ के लिए। और ये वाला प्लान अनलिमिटेड 5G वाला है, मतलब अगर आपके फ़ोन में 5G है, 5G network आपको मिलता है तो आपको अनलिमिटेड डेटा मिलने वाला है। ये आपका तभी जो है यूज़ होगा जब आपका 4G network चलेगा आपके फ़ोन के ऊपर, ठीक है। उसके बाद है अनलिमिटेड कॉलिंग करने के लिए आपको मिलेगा 100 SMS per day. इस प्लान में आपको नेटफ्लिक्स का जो बेसिक प्लान है वो आपको मिलेगा और इसका वैलिडिटी मुझे लगता है कि 84 डेज़ के लिए ही होगा, क्योंकि इधर लिखा नहीं गया है कि आपको जो बेसिक वाला जो सब्सक्रिप्शन है आपको कितने दिनों के लिए मिलेगा, लेकिन जो प्लान वैलिडिटी 84 डेज़ के लिए है तो 84 डेज़ के लिए ही हम इसको पकड़ के चल जाते हैं। और अगर आपको समझ नहीं आ रहा कि बेसिक प्लान नेटफ्लिक्स का कौन सा वाला है तो मैं आपको समझा देता हूँ। नेटफ्लिक्स का जो बेसिक प्लान है इसमें आपको कंटेंट देखने को मिलेगा 720 HD वाला, और इसमें आप चाहो तो आपके टीवी या फिर आप चाहो तो आपके कंप्यूटर, पीसी, लैपटॉप में भी ऑनलाइन में जाके लॉगिन करके देख सकते हो, लेकिन एक टाइम पे एक ही डिवाइस जो है आपको जो है लॉगिन करने का ऑप्शन मिलेगा। मतलब ये जो प्लान है बेसिक वाला, इसमें आप मोबाइल में भी देख सकते हो, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है कि आपको जो है पीसी या फिर टीवी में ही देखने को मिलेगा। मोबाइल में भी आप सेम प्लान देख सकते हो, लेकिन एक टाइम पे एक ही जगह पे देख पाओगे। अगर आपने मोबाइल पे नेटफ्लिक्स को लॉगिन करके रखे हो और आप सोच रहे हैं कि अभी टीवी पे देखेंगे तो आपका मोबाइल में से ऑटोमेटिक लॉग आउट हो जाएगा या फिर लॉग आउट करना पड़ेगा, फिर उसके वहाँ पे जाके आपको लॉगिन करना होगा। दूसरा जो प्लान है Rs.3599 rupees का, इसमें आपको डेली का ढाई G B data per day मिलने वाला है 365 डेज़ के लिए। मतलब कि देखा जाए तो पूरे एक साल के लिए आपको मिलेगा ढाई जी बी डेटा हर रोज़ 365 डेज़ के लिए। कॉल्स अनलिमिटेड रहेगा, एसएमएस अनलिमिटेड रहेगा। और ये वाला प्लान भी जो है आपको अनलिमिटेड 5G वाला मिलेगा, मतलब कि जब आपके फ़ोन में 5G network पकड़ेगा तो आप अनलिमिटेड 5G data use कर सकते हो, आपका डिडक्ट नहीं होगा। इधर में से डिडक्ट तभी होगा आपका जब आप 4G network use करोगे। तो प्लान तो काफ़ी अच्छा है, बढ़िया है, लेकिन बहुत ही महंगा है Rs.3599 rupees का। और इस प्लान में आपको कोई भी एक्स्ट्रा बेनिफिट नहीं मिलने वाला कि आपको जो है नेटफ्लिक्स या फिर कोई दूसरा चीज़ मिलेगा। जियो सिनेमा का प्रीमियम सब्सक्रिप्शन आपको इसमें नहीं मिलने वाला है, ठीक है। तो ये आप समझ लो, प्लान काफ़ी अच्छा है लेकिन बहुत ही महंगा है भाई, तो आप आपके हिसाब से देख सकते हो। ओके, नेक्स्ट जो प्लान है सबसे महंगा वाला इस प्लान में से Rs.3999 का, इधर जो आपको मिलने वाला है डेली का ढाई जी बी डेटा हर रोज़ मिलेगा, ये भी 365 डेज़ के लिए। और इसमें भी आपको जो है अनलिमिटेड 5G मिलने वाला है, मतलब कि जब आपका 5G network use होगा फ़ोन में तो आपको अनलिमिटेड डेटा यूज़ करने के लिए मिलेगा। वहाँ पे आपको ढाई जी बी का डेटा जो आपको मिलता है उधर से डिडक्ट नहीं होगा, तभी ये डिडक्ट होगा जब आपका 4G network use होगा। कॉलिंग अनलिमिटेड है, अनलिमिटेड यूज़ कर सकते हो, 100 SMS per day.
पिछले वाले प्लान में और इसमें एक ही डिफरेंस है कि इधर आपको फ़ैन कोड का आपको सब्सक्रिप्शन मिलने वाला है, तो यही एक चीज़ है। और इधर जो मुझे लगता है कि ये जो फ़ैन कोड का जो सब्सक्रिप्शन है ये आपको एक साल के लिए ही मिलेगा, क्योंकि जो प्लान है ये भी एक साल के लिए ही है। और ये जो फ़ैन कोड का सब्सक्रिप्शन है ये आपको जियो टीवी के अंदर देखने को मिलेगा, फ़ैन कोड के अलग से एप्लीकेशन के ऊपर नहीं मिलेगा। ठीक है, समझा देता हूँ। फ़ैन कोड में जो है आप स्पोर्ट्स वगैरह देख सकते हो, हालांकि सभी स्पोर्ट्स <laughs> इंक्लूड नहीं रहेगा। आपको तो ये मालूम है कि अभी जो है कंटेंट अलग अलग प्लेटफॉर्म पे है, तो ये आपको जियो टीवी के अंदर देखने को मिलेगा। जैसे वो प्लान आप रिचार्ज करवा लोगे, फिर जियो टीवी आप जो है इंस्टॉल कर लेना, सेम नंबर पे ही आप लॉगिन कर लेना। उसके बाद आपका होम पेज रहेगा जियो टीवी का इस तरह से। उसके बाद प्रीमियम के ऊपर क्लिक कीजिएगा। प्रीमियम के ऊपर क्लिक करने के बाद इधर जो फ़ैन कोड का कंटेंट है वो ही आपको देखने को मिलेगा। इधर आपको बहुत सारा कंटेंट देखने को मिलता है, लेकिन जो फ़ैन कोड का कंटेंट है वो ही आपको देखने को मिलेगा। देखिए जैसे कि ये शायद जो मुझे लगता है कि फ़ैन कोड का देखिए लिखा भी है कि फ़ैन कोड का चीज़ें हैं, तो ये वाला जो कंटेंट है वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट एक साल के लिए जो मुझे लगता है कि आपको देखने को मिल जाएगा।